नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर आप बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। इसमें हम क्या करेंगे, आपके हिस्ट्री पोर्शन को डिस्कस करेंगे, उससे साथ साथ बिहार से जुड़े सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को भी डिस्कस करेंगे। इस एक क्लास के द्वारा आप bihar gk को और नॉर्मल जीके को दोनों चीज़ों को आसानी से समझ पाएंगे। साथ में जरूरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को भी हम इसी क्लास में डिस्कस करते रहेंगे। ये क्लास आपके सिलेक्शन के लिए रामबाण क्लास साबित होगी। जितने पॉइंट पढ़ाए जाए इतने सारे पॉइंट को रट जाइएगा। और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। देखिए, आप में से बहुत सारे ऐसे होंगे जो बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी पहली बार करेंगे और बहुत सारे जिनका पिछली वैकेंसी में एक दो नंबर से नहीं हुआ। देखिए, आपको अगर इस बार की सिलेक्शन लिस्ट में आना है तो आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका पहली बार नहीं हुआ या पहली बार तैयारी कर रहे हैं। पूरा गेम, ये जो टाइम पीरियड, इस टाइम पीरियड में आप कितनी डेडिकेशन से और कितने अच्छे तरीके से, स्मार्ट तरीके से मेहनत करते हैं, यही डिसाइड करेगा आपका नाम सिलेक्शन की लिस्ट में आएगा कि नहीं आएगा। तो बस मेहनत करिए, अथक परिश्रम करिए और जितने भी पॉइंट मैं बताऊं उतने सारे पॉइंट को याद कर लीजिएगा। और आपको जो नोट्स टेलीग्राम चैनल पे दिए जाएं उन सारी चीज़ों को अच्छे से रट जाइएगा, आसानी से आप सिलेक्ट हो सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इतिहास। आज जो हमारी पहली क्लास स्टार्ट हो रही है हिस्ट्री से स्टार्ट कर रहे हैं। हम वही पॉइंट डिस्कस करेंगे जहाँ पे बिहार पीसीएस में क्वेश्चन पूछे गए या बिहार शिक्षक भर्ती में प्रीवियस ईयर में कैसे किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछ रहे हैं, क्योंकि अब आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप पूरी हिस्ट्री पढ़ने बैठे, पूरी पॉलिटी पढ़ने बैठते हैं। पढ़ सकते हैं तो पढ़ लीजिए, लेकिन अब आपको पैटर्न का एनालिसिस करके पढ़ना होगा कि भाई कैसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं और किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। भाई पहले उसने कैसे पूछा है उसी अकॉर्डिंग वो आगे का क्वेश्चन पूछेगा। और इस बार का चेयरमैन जी ने बताया भी था कि पेपर का लेवल थोड़ा टफ रहेगा, तो बस उन सब चीज़ों को माइंड में लेकर चलिए और अच्छे से तैयारी करिए। तो आज हम हिस्ट्री, इतिहास, इतिहास को क्या होता है, इतिहास को टाइम पीरियड के आधार पर तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। प्रागैतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल। प्रागैतिहासिक काल क्या होता है? वह काल होता है जब हमें कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं प्राप्त हुआ। जैसे कि आपका पूरा पाषाण काल, पाषाण काल का हो गया, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नौ पाषाण काल, उसके हमें कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिले। वैसे साक्ष्य मिले, अभी हम जानेंगे इतिहास को जानने के स्रोत क्या होते हैं, लेकिन जिस सभ्यता के हमें कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं प्राप्त हो उसे हम क्या बोलते हैं, प्रागैतिहासिक काल की सभ्यता या प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। अगला मैंने आपको बताया आदि ऐतिहासिक काल। आदि ऐतिहासिक का तात्पर्य होता है वहां के लिखित साक्ष्य तो प्राप्त हुए हैं, लेकिन उस लिखित साक्ष्य को हम पढ़ नहीं पाए। जैसे हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता की सभ्यता तो मिली है, वहाँ की लिपि भी मिली है, लेकिन अभी तक वहाँ की लिपि को नहीं पढ़ पाए।
अगली होती है आपकी ऐतिहासिक काल, जिस काल की सभ्यता के आपको लिखित साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और आप उसको पढ़ भी पाए ऐतिहासिक काल, जैसे कि आपका मगध काल हो गया, महाजनपद काल हो गया, यहाँ के साक्ष्य मिले भी और पढ़ भी गए। अशोक के शिलालेखों को सबसे पहले किसने पढ़ा था? अशोक के शिलालेखों को सबसे पहले जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। कब पढ़ा था? 1837 में पढ़ा था। क्लियर? तो जान गए इतिहास को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया, प्रागैतिहासिक काल, आदित्यासिक काल और ऐतिहासिक काल। अब भाई इतिहास होता क्या है? अतीत की वे घटनाएँ जिनका प्रमाणिक रूप से साक्ष्य प्राप्त हुआ है वो इतिहास हो गई। तो इतिहास को जानने के स्रोत कैसे, कैसे हमने भाई इतिहास के बारे में जानना? तो इतिहास को जानने के तीन स्रोत होते हैं, पुरातात्विक स्रोत, साहित्यिक स्रोत और विदेशी यात्रियों का विवरण। पुरातात्विक स्रोत का मतलब क्या होता है? भाई हमने उत्खनन करवाया, उत्खनन करा के कौन सी चीजें मिली, क्या मिली, तो उसके अकॉर्डिंग हम एज्यूम करते, एक अनुमान लगाते कि भाई इस टाइम की सभ्यता ऐसी होगी। जैसे हड़प्पा सभ्यता में हर घर से मैं मातृ देवी की मूर्ति मिल रही, हर घर से जब मातृ देवी की मूर्ति मिल रही तो हमने एक अनुमान लगाया कि हड़प्पा सभ्यता का समाज कैसा होगा, मातृसत्तात्मक समाज होगा। विदेशी यात्रियों का विवरण, उस टाइम पे हमारे यहाँ पे जो विदेशी यात्री हैं उन्होंने देखा तो कैसा वर्णन किया किताबों में। मेगास्थनीज आए तो उन्होंने इंडिका में कैसा वर्णन किया, किताबुल हिंद में अरवर्णी ने कैसा वर्णन किया, फाह्यान आया तो उन्होंने कैसा वर्णन किया। तो ये सारा विवरण हमें पता चलता है कि इतिहास को जानने के स्रोत क्या होते हैं। हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। जैसे अभी मैंने आपको बोला मेगास्थनीज, मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे, इन्होंने एक बुक लिखी थी। कौन सी बुक लिखी थी? इंडिका। मेगास्थनीज किसका राजदूत था? तो मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। सेल्यूकस निकेटर को चंद्रगुप्त मौर्य ने उपहार स्वरूप 500 हाथी प्रदान किए गए थे। हर एक पॉइंट को अच्छे से समझिएगा, मैं जो भी पॉइंट बोल रही हूँ वहां से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, इसलिए सारे पॉइंटों को अच्छे से रट जाइएगा। तो सबसे पहले मैंने आपको बता दिया कि इतिहास को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया था। पहला प्रागैतिहासिक काल, जिसका हमें कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिला, जिसका लिखित साक्ष्य नहीं मिला तो जैसे आपका पाषाण काल, पाषाण काल का कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिला। अगला मैंने आपको बताया था आदि ऐतिहासिक काल। आदि ऐतिहासिक काल क्या होता है? जिसका लिखित साक्ष्य तो मिला परंतु हम पढ़ नहीं पाए। जैसे कि आपकी हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता के लिखित साक्ष्य तो मिले परंतु हम पढ़ नहीं पाए। अगला मैंने बताया जिसके लिखित साक्ष्य भी मिले और पढ़ भी पाए, जैसे आपका महाजनपद काल हो गया, मगध साम्राज्य का उत्कर्ष हो गया, ये सारी चीजें आपकी किसमें आएंगी? आपके ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आएंगे। तो अब हम सबसे पहले पाषाण काल से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस कर देते हैं। देखिए पाषाण काल को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया था, एक आपका पूरा पाषाण काल, एक है आपका मध्य पाषाण काल, एक नौ पाषाण काल। पाषाण काल में मुख्य रूप से इंसान क्या कर रहा था? शिकार कर रहा था।
अब शिकार करना तो औजार की जरूरत होगी तो नहीं, तो यहाँ पे औजार कैसे बनाते थे? यहाँ पे औजार ही अपने पत्थर के ही बनाते थे। कौन से औजारों का प्रयोग करते थे? पत्थर के आवाज। अब पत्थर के औजार भी क्या हो रहा था, कुछ औजार ऐसे थे जो बहुत बड़े साइज के, पहले बहुत बड़े साइज के औजार बना रहे थे तो उसको क्या बोलते थे? मेगालिथिक बोलते थे। जब भाई बहुत बड़े आकार के पत्थर के औजार बनाए, फिर धीरे धीरे उन्होंने छोटे बनाए तो उसको हमने क्या बोला? माइक्रोलिथिक कॉल बोला। पत्थरों के औजार के आकार पे आधार पर हमने दो पार्ट में डिवाइड किया, मेगालिथिक और माइक्रोलिथिक। जब बहुत बड़े आकार के पत्थर का औजार बना रहे थे उससे शिकार कर रहे थे, हमने कह दिया मेगालिथिक। जब छोटे आकार के कर दिया तो हमने कहा भाई माइक्रोलिथिक है। इसके अलावा हमने पाषाण काल को डिवाइड कितने पार्ट में किया था? तीन पार्ट में किया था, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। पूरा पाषाण काल का मानव का मुख्य काम क्या था? भाई भूख लगती है तो खाना चाहिए, खाना चाहिए के लिए क्या करता था? शिकार करता था। मुख्य काम था शिकार करता था। शिकार करने के लिए क्या करता था? गुफा में बना रहता था और शिकार करता रहता था। तो इस काल में मानव को जीवन कैसा था? इस काल में मानव को जीवन आखेटक के रूप में निवृत्त करता था। भाई उसने और चीजें तो सीखी नहीं थी, शिकार करना है, भूख लग रही मैं उस शिकार को खा लूंगा, कैसे कच्चा मांस ही खा लेता था। तो पूरा पाषाण काल का मानव क्या कहता, मुख्य काम क्या था? शिकार करना था। अब जब दूसरा आया मध्य पाषाण काल, अब मध्य पाषाण काल में धीरे धीरे इन्हें समझ में आया कि हम क्या करें, अगर एक जगह रहने लगे, अलग अलग रहते, दो लोग यहाँ रह रहे, दो लोग वहाँ रह रहे, तो उन्होंने कहा एक जगह रहने लगे, समूह में रहने लगे। समूह में रहने में क्या होगा, जंगली जानवरों का खतरा थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो उन्होंने कहा कि अब हम क्या करेंगे, समूह में रहने लगेंगे। और यहाँ पे एक और चीज कर ली थी इन्होंने, आग का आविष्कार कर लिया था। जब आग का आविष्कार कर लिया तो उन्होंने कच्चे मांस को पका कर खाया, उन्होंने कहा ये तो ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। तो मध्य पाषाण काल की दो चीज़ें, एक तो व्यक्तियों ने समूह में रहना प्रारंभ किया था, लेकिन अभी सुव्यवस्थित बस्तियां नहीं बनी थी, समूह में रह रहे थे। सुव्यवस्थित बस्तियां आपकी नौ पाषाण काल में बनती हैं, लेकिन स्थायी जीवन की ओर बढ़ना प्रारंभ कर दिया था, समूह में रहना प्रारंभ कर दिया था। कब? ये आपका कर दिया था मध्य पाषाण काल में। देखिए जितने मैं पॉइंट पढ़ा रही हूँ, अगर इतने सारे पॉइंट को ही रट लिया तो आप पेपर में बहुत अच्छा करेंगे। बहुत ज़्यादा डिटेल से मत पढ़िए, लेकिन प्रीवियस ईयर का पेपर का देखिए कैसा क्वेश्चन पूछ रहे हैं, किस टॉपिक का क्वेश्चन पूछ रहे हैं, मैं सारे पॉइंट आपको रटा दूंगी। बस जितने पॉइंट, इसके अलावा नोट्स जो आपको दिए जाए उनको जरूर रट जाइएगा। इसके बाद आपका नौ पाषाण काल। अब नौ पाषाण काल में सबसे बड़ा क्रांतिकारी यहाँ पे एक तो कृषि का आविष्कार कर लिया और दूसरा यहाँ पे पहिए का आविष्कार कर लिया। कृषि से क्या हुआ, अब इनके जीवन में स्थायित्व आया। अब कृषि करने के लिए इन्होंने कहा हमें तो जानवरों की जरूरत पड़ती है, तो इन्होंने पशुपालन भी प्रारंभ किया। कृषि के लिए पशुपालन प्रारंभ किया, पहिए का आविष्कार किया, बहुत सारे सामान को ले जाना इनके लिए इजी हुआ। अब धीरे धीरे क्या हो रहा था, स्थायी बस्तियों जो बन रही थी अब वो बस्तियों का रूप ले रही थी।
नौ पाषाण काल में व्यक्त मानव ने क्या किया? बस्तियाँ बनाकर रहना प्रारंभ किया। तो पाषाण काल से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को हमने डिस्कस किया। अब पाषाण काल के अवशेष, अब उत्तर प्रदेश के कोल्डिया से चावल के अवशेष मिले, आपसे नहीं पूछेगा, यही अंतर आपको समझना है कि अगर पाषाण काल में कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछेगा कि ये अवशेष कहाँ से मिला, तो आपके बिहार में कहाँ से मिला है वो पूछेगा, तो आपको यही चीज समझनी है। तो चलिए देख लेते हैं मध्य पाषाण काल के अवशेष बिहार में कहाँ से मिले हैं। आपके मुंगेर, मुंगेर से क्या हुआ, मध्य पाषाण काल के अवशेष मिले हैं। मध्य पाषाण काल में मानव ने क्या किया था, स्थायी जीवन की ओर रहना प्रारंभ किया था, मानव समूह में रहना प्रारंभ कर चुका था। मध्य पाषाण काल में मानव ने क्या किया था, मध्य पाषाण काल में मानव ने आग का आविष्कार भी कर लिया था। इसके अलावा चिरांद सारण जिला से क्या हुआ तो नौ पाषाण युग के अवशेष मिले थे। तो कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन को अगर बहुत टफ करना है तो पूछ सकते हैं कि इसमें से नौ पाषाण के अवशेष कहाँ से मिले थे। विदेह मानव की कहानी, विदेह मानव माधव की कहानी का उल्लेख आपके शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। शतपथ ब्राह्मण में विदेह माधव की कहानी का उल्लेख मिलता है, पॉइंट पूछता है। विदेह माधव की कहानी का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है, तो आपके शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। इसमें क्या गया, जो वैश्वानर है अग्नि के उल्लेख किया गया कि भाई अग्नि की उत्पत्ति कैसे हुई। इसके अलावा यहाँ पे सदा नीरा नदी का उल्लेख करता है। जो सदा नीरा नदी के सो गंडक नदी को हम क्या बोलते हैं, सदा नीरा के नाम से जानते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, गंडक नदी को हम कौन नाम से जानते हैं, गंडक नदी को सदा नीरा के नाम से जानते हैं। इसके अलावा जो वैदिक काल में जो ऋग्वेद था, ऋग्वेद में ढाई सौ ऋचाओं को उल्लेख किसके लिए किया गया, इंद्र देवता के लिए किया गया है। ढाई सौ ऋचाओं का उल्लेख किया गया है। अग्नि देवता क्या थे, आपके सबसे प्रमुख देवता थे। मनुष्य और देवताओं के बीच मध्यस्थता कराने का काम कौन करता था, अग्नि देवता करते थे, ध्यान रखिएगा। और जो सदे नीरा नदी, ये कौशल और विदेह की सीमा बनाती है। कौशल और विदेह की सीमा का निर्माण कौन करता था, आपके सदा नीरा नदी। सदा नीरा नदी को और किस नाम से जानते हैं, सदा नीरा नदी को हम गंडक नदी भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आपको जो वैदिक काल था, वैदिक काल का टाइम पीरियड कब से कब तक रहा, वैदिक काल का टाइम पीरियड आपके 2500 लेके 1750 या 1600 ईस्वी तक रहा। वैदिक काल को भी हमने क्या किया, दो पार्ट में डिवाइड किया था। एक आपका ऋग्वैदिक काल या जिसको हम प्रारंभिक वैदिक काल बोलते हैं, एक उत्तर वैदिक काल। और वैदिक काल के बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिलती है, वैदिक काल के जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या था। वैदिक काल में आपके चार वेद थे। कौन कौन से वेद थे, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ऐसा लग रहा हो कि नहीं याद है उसको एक बार नोट डाउन कर लीजिएगा। जैसे आज आप ये क्लास देखिए तो इस क्लास में जितने भी पॉइंट आज पढ़ाए जाए उन सारे पॉइंटों को रट जाएगा। और क्वेश्चन सीरीज, प्रैक्टिस सेट, ये सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम चैनल में मिलेंगी, वहाँ से जाकर उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और अगर आप वीडियो में पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब ये एक महीना आपको डिसाइड करेगा कि आपकी जॉब लगनी है कि नहीं लगनी है।
आप सबको पता है कि बिहार का प्रोसेस कितना फास्ट होता है, तो एक महीना में आप डिसाइड हो जाएगा कि आपका फ्यूचर क्या होगा, जॉब लग जाएगी तो बहुत सारी प्रॉब्लम आपके सॉल्व हो जाएंगी। तो बस एक महीना अच्छे से मेहनत कर लीजिएगा, ओके। तो मैंने आपको बताया वेद आपके चार होते हैं। वेद कहा जाता है वेदों की रचना किसी व्यक्ति ने नहीं की, वेदों की रचना स्वयं ब्रह्मा जी ने की, इसलिए वेदों को अपौरुषेय भी बोलते हैं, अपौरुषेय बोलते हैं। इसके अलावा वेदों को क्या बोलते हैं? इसके अलावा वेदों को श्रुति बोलते हैं। वेदों को बहुत टाइम तक सुना गया, फिर वेदों को संकलन किया, महर्षि वेद व्यास ने वेदों को संकलन किया, इसलिए वेदों को अपौरुषेय, श्रुति और संहिता भी कहते हैं। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, चार वेद हैं। अथर्ववेद आपका कैसा है? नवीनतम वेद है। तो अथर्ववेद एक ऐसा वेद है जो वेद त्रयी में शामिल नहीं है। ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद वेद त्रयी में शामिल वेद है। अब हर वेद से जुड़ा एक पुरोहित होता है, तो उसके बारे में कई बार क्वेश्चन पूछता है। ऋग्वेद, ऋग्वेद का जो पुजारी होता है या पुरोहित होता है उसे हम होत्रा बोलते हैं। सामवेद के पुरोहित को क्या बोलते हैं? सामवेद के पुरोहित को हम उद्गाता कहते हैं। यजुर्वेद के पुरोहित को क्या बोलते हैं? यजुर्वेद के पुरोहित को हम अथर्व्यु बोलते हैं। इसके अलावा आपका अथर्ववेद के पुरोहित को क्या बोलते हैं? अथर्ववेद के पुरोहित को ब्रह्मा बोलते हैं। इस पॉइंट को भूलना नहीं। अथर्ववेद आपका कौन सा वेद होते हैं? अथर्ववेद नवीनतम वेद है। वेद त्रयी में कौन सा वेद नहीं शामिल है? अथर्ववेद आपका वेद त्रयी में शामिल नहीं है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और समझिएगा। ऋग्वेद, ऋग्वेद में दस मंडल एक हजार अट्ठाईस सूक्त है। दस मंडल एक हजार अट्ठाईस सूक्त, दस हजार पाँच सौ ऋचाओं का उल्लेख किया गया है। जो पहले मंडल को और नवीनतम मंडल, पहला मंडल और नवा मंडल, इसे हम क्या बोलते हैं? नवीनतम मंडल के नाम से जानते हैं। दूसरा से लेकर सातवां मंडल, इसे हम प्राचीनतम मंडल या फिर वंश मंडल के नाम से जानते हैं। ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त का उल्लेख किया गया है। पुरुष सूक्त में पहली बार वर्णों की बात की गई है। चार वर्ण, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, चार वर्णों की बात पहली बार किसमें की गई है? पुरुष सूक्त में की गई है। पुरुष सूक्त की रचना दसवें मंडल की रचना बाद में की गई थी। तो वर्ण व्यवस्था का उल्लेख किस मंडल में किया गया? वर्ण व्यवस्था का उल्लेख दसवें मंडल में किया गया। सातवें मंडल में सोम मंडल का उल्लेख है। सोम मंडल किसको समर्पित है? सूर्य देवता सावित्री को समर्पित है। किसका उल्लेख किया गया? गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा कुछ और ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपसे पूछता है कई बार, जैसे सामवेद। सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहते हैं। सामवेद का पुरोहित कौन है? उद्गाता। यजुर्वेद में यज्ञ संबंधी विधि विधान का उल्लेख, यज्ञ की वेदी कैसे बनेगी, इसका उल्लेख किसमें किया गया? यजुर्वेद में। यजुर्वेद एक ऐसा वेद है जो गद्य और पद्य दोनों शैली में लिखा गया है। तो यजुर्वेद दोनों शैली में लिखा गया, गद्य और पद्य शैली में। यजुर्वेद का पुरोहित कौन है? अथर्व्यु। अथर्व्यु यजुर्वेद का पुरोहित है। अथर्ववेद, अथर्ववेद आपका नवीनतम वेद है। जादू टोना, अंधविश्वास, इन सब चीजों को उल्लेख अथर्ववेद में किया गया है। अथर्ववेद के पुरोहित को क्या बोलते हैं? ब्रह्मा बोलते हैं। क्लियर हो गया?
इसके अलावा कितने मंडल हैं? तो ऋग्वेद में ऋग्वेद में दस मंडल, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त, दस हज़ार पाँच सौ ऋचाओं का उल्लेख किया गया है। क्लियर हो क्या? इसके अलावा हमारे क्या होते हैं? वेदांग होते हैं। वेदांग आपके कितने? वेदांग आपके छह हैं। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, ज्योतिष, छंद। सिर्फ आपको ये पता होना चाहिए वेदांग कितने हैं, तो छह वेदांग है। पुराण कितने? एक सौ आठ आपके पुराणों का उल्लेख किया गया है। देखिए बस आपको जल्दी जल्दी सारे पॉइंटों को याद कर लेना। हो सकता है कुछ पॉइंट आपको लगे कि छूट रहे तो वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, उन सारे पॉइंटों को लिख लीजिएगा। और वैसे अगर आपने इससे पहले थोड़ा बहुत पढ़ा है तो आपको सारी चीज़ें पता होंगी, नहीं पता तो इन सारी चीज़ों को रट जाइएगा। ओके, इसके बाद क्या होता है, कुछ उपनिषदों से क्वेश्चन पूछता है। जैसे अभी हमारे यहाँ पे क्या होता है, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता होती। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कहाँ पे होती? इंडिया में। इंडिया में कहाँ पे होती? भारत मंडपम। भारत मंडपम का उद्घाटन किसने किया? प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था। कहाँ पे स्थित है? दिल्ली में। अब जी ट्वेंटी की टैगलाइन हमने क्या लिया था? वासुदेव कुटुंबकम। वासुदेव कुटुंबकम का उल्लेख कहाँ में किया गया? महाउपनिषद। महाउपनिषद में वासुदेव कुटुंबकम का उल्लेख किया गया है। इसके अलावा हमारे एक आदर्श वाक्य है, सत्यमेव जयते, अर्थात सत्य की ही विजय होती है। सत्यमेव जयते हमने कहाँ से लिया? मुंडकोपनिषद से हमने क्या लिया? सत्यमेव जयते को लिया है। ध्यान रखिएगा, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया है? मुंडकोपनिषद से। जवालो उपनिषद से। जवालो उपनिषद में क्या लिया है? जवालो उपनिषद में धर यज्ञ को टूटी हुई नौका कहा गया है। इसके अलावा जलालो उपनिषद में क्या किया गया है? आपके चार आश्रम को उल्लेख किया गया है कि पहले क्या होता था, व्यक्ति के चार आश्रम बनाए जाते थे कि पहले क्या करेगा? ब्रह्मचर्य करेगा, उसके बाद क्या करेगा? ब्रह्मचर्य के बाद शिक्षा ग्रहण करेगा, गृह जीवन में प्रवेश करेगा, गृह जीवन के बाद आप वो संन्यास कब लेगा। इन सारी चीजों का उल्लेख किया गया है जवालो उपनिषद में। व्यक्ति के चार प्रकार के आश्रमों का उल्लेख किया गया है। ये तीनों पॉइंट आपको याद होना चाहिए। महाउपनिषद में वासुदेव कुटुंबकम का उल्लेख किया गया है। सत्यमेव जयते का उल्लेख किसमें किया गया है? सत्यमेव जयते का उल्लेख किया गया मुंडकोपनिषद में। क्लियर? इसके अलावा चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और देखते हैं। भक्ति साहित्य में कीकट और भात प्रदेश का उल्लेख किया गया है, जो आपका वैदिक साहित्य था। वैदिक साहित्य में बिहार के कीकट और भात प्रदेश आदि का उल्लेख किया गया था। अब इसके अलावा आपका क्या होता है? महाजनपद काल। महाजनपद काल में क्या था? सोलह महाजनपद थे। सोलह महाजनपदों का पहली बार उल्लेख एक बौद्ध ग्रंथ था, अंगुत्तर निकाय। कई बार पूछ सकता है अंगुत्तर निकाय ग्रंथ का संबंध किस धर्म से है? तो बौद्ध धर्म से था। और अंगुत्तर निकाय में पहली बार सोलह महाजनपदों का उल्लेख किया गया था। इन सोलह महाजनपद को क्या बोलते हैं? सोलह जनपद के नाम से जानते हैं। इसमें आठ जनपद कहाँ पे थे? आठ जनपद आपके उत्तर प्रदेश में थे। अब आपसे पूछ सकता है कि आपके सोलह जनपद में बिहार में कौन कौन से जनपद थे, पता होना चाहिए। बिहार में आपके तीन महाजनपद थे, एक तो मगध, एक वज्जी और अंग। मगध, वज्जी और अंग का वर्णन किया गया और वर्णन दो ग्रंथ हैं। एक तो आपका अंगुत्तर निकाय जो कि बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है, एक आपका भगवती सूत्र जो कि जैन साहित्य से जुड़ा हुआ है।
तो भगवती सूत्र, इसके अलावा एक कल्प सूत्र भी है। कल्प सूत्र का संबंध किस धर्म से? जैन साहित्य से या जैन धर्म से। जो जैन धर्म के साहित्य होते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? आगम साहित्य के नाम से जानते हैं। अब बिहार में आपके कौन से तीन महाजनपद थे? तो एक आपका वज्जी था, एक अंग था, वज्जी, अंग और मगध। मगध सबसे प्रमुख राज था। मगध की कैपिटल क्या थी? कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा। वज्जी की कैपिटल क्या थी और अंग की, इन तीनों के कैपिटल कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा। और अगर आपने, मैंने एक महाजनपद के एक अलग से वीडियो बनाया था, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा अंग अंग की राजधानी अब वर्तमान में क्या हो रहा है, जो आपको भागलपुर मुंगेर जनपद है वो अंग है। इसकी राजधानी क्या थी? इसकी राजधानी आपकी चंपा थी। और चंपा को जीता किसने था? बिंबिसार ने। बिंबिसार ने क्या किया था? चंपा को जीतकर मगध साम्राज्य में मिला लिया था। वज्जी संघ, वज्जी संघ की राजधानी क्या थी? वज्जी संघ की राजधानी आपकी विधि थी। वज्जी आपका गढ़ राज्य था, ये भी पॉइंट रखिएगा। वैसे वहां पे उस टाइम पे क्या होता, कुछ गढ़ राज्यों का भी उल्लेख था। तो वज्जी आपका क्या था? वज्जी आपका एक गढ़ राज्य था। इसमें विदेह, वज्जी और लक्ष्मी प्रसिद्ध थे। जैसे लिच्छवी वंश की राजकुमारी, जैसे उनको लिच्छवी दौहित्र के नाम से जानते थे। तो लिच्छवी वंश की जो राजकुमारी थी कहाँ की थी? वज्जी संघ से जुड़ी हुई थी। इसके अलावा वज्जी संघ जो होता है वैशाली जनपद का वासाड़ गांव था। वज्जी जनपद में अब इस टाइम पे जो वैशाली जनपद है आपका, ये वज्जी संघ के अंतर्गत आता था। विदेह ने क्या किया था? अपने दार्शनिक राजाओं के लिए प्रसिद्ध था। इसकी राजधानी क्या थी? मिथिला। विदेह की राजधानी क्या थी? मिथिला थी। तो इन सारे पॉइंट आपको पता होने चाहिए। क्लियर? वीडियो कैसा लगा इसका फीडबैक आप कमेंट सेक्शन द्वारा दीजिएगा। देखिए हो सकता है कुछ चीज़ें आपको नहीं याद होंगी, कुछ चीज़ें हो सकता है आपको याद होंगी, लेकिन आपको इस तरीके से सारी चीज़ों को रिवाइज करना है। कल से वीडियो थोड़ा सा लंबा रहेगा, सारी चीज़ों को बहुत जल्दी हमें टाइम पे रिवाइज करना है। इसके अलावा बाकी सारी क्लासेस भी आपके स्टार्ट हो जाएंगी और कोई दिक्कत कन्फ्यूजन हो कमेंट सेक्शन द्वारा पूछ सकते हैं। कुछ नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड किए जाते हैं, उन सारी चीज़ों को जरूर पढ़ लीजिएगा। बहुत सारे इंपॉर्टेंट बुक की पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड की जाती है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा फीडबैक कमेंट सेक्शन द्वारा दीजिएगा। कोई दिक्कत कोई कन्फ्यूजन हो कमेंट सेक्शन द्वारा पूछ सकते हैं। Okay, thank you.